पहला क्यूशन है हमारा स्कॉायर से तो यहां पर बोला है हमें एक फीगर हमें दिया हुआ है एक चित्र हमें दिया गया है और इसमें बोला कि कितने वर्ग है यानि कितने स्कॉायर है तो हमें क्या करना है हमें यहां सबसे पहले हम एक चीज गिनेंगे इसमें इस फीगर में रो कितनी है और कॉलम कितने है तो कॉलम की बात करें तो देखो ये वाले तो होते हैं कॉलम ठीक है ये वाले होते हैं कॉलम और ये वाली होती है रो तो ये चीज भी आपको क्लियर होना चाहिए तो रो की बात करें तो एक दो और तीन तीन क्या है रो है और कॉलम की बात करें row और column बराबर है और जब भी हमसे पूछा जाए work के बारे में और उसमें अगर row और column बराबर हो तो कुछ भी नहीं करना है बस करना क्या है यहां जो number यह आपको दिखाई दे रहा है भाई कितने row है कितने column है तो यहां पे देखा row कितनी 3 है column कितने है तो इनको बस square कर दो इनका यानि कि देखे यहां पे 1 का square, square करके आपस में जोड़ दो 1 का square, 2 का square और 3 का square क्योंकि 3 ही row है, 3 ही column है तो बस मैंने कुछ भी नहीं कर दिया तो यहां पे 1 का square वनी होगा, 2 का 4 हो जाएगा और 3 का 9 हो जाएगा अब बस इनको जोड़ना है अब इनको मैंने जोड़ा तो answer आ जाएगा 14 इसके अंदर कितने वर्ग है अपना answer हो जाएगा 14 यानि कि 14 वर्ग है, square है ठीक है, next देखते हैं इसी तरह से question अब देखो यहां पर जो trick मैंने समझाइए वो समझ आ चुकी होगी तो सबसे पहले मैंने क्या सिकाया row और column गिन लेते कितने हैं, तो यहां पर मैंने देखा कितने column में इन गिल लेती हैं एक, दो, तीन ॉर चार चार क्या है यहाँ पर मैंने देखा कि चार क्या है कॉलम है इसी तरह से अगर मैं रो गिनू तो आप देख सकते हो कितनी रो है एक दो तीन और चार चार ही क्या है रो है तो बस मैंने क्या बताए जितने कॉलम और रो जितने भी है क्योंकि यहाँ रो और कॉलम बराबर है और 3 का square प्लस 4 का square बस मैं ये काम कर रहे हूं अब इसके बाद 1 का square एक होता है 2 का square 4 होता है 3 का होता है 9 और 4 का होता है 16 4 का square 16 अब इनको आपस में जोड दिया तो इनको आपस में जोडने से answer क्या आजाएगा answer आजाएगा 30 इस ये जो आकरती हमें दिखाई दे रही है इस आकरती में कितने वर्ग है कितने square है 30 वर्ग है ठीक है आचुका है समझ आचुका होगा करना कुछ नहीं है बस मैंने बता बाकी कुछ नहीं करना नेक्स यहां देखिए अब इसमें बताओ इसमें कितने square है कितने वर्ग है यह पूछा है तो यहां पर करना क्या है पहले हम चेक करेंगे row और column बराबर है क्या तो चेक करते हैं देखो यह तो अपने क्या है column है तो column कितने 1, 2, 3 तो column हो गए और row की बात करें तो एक और दो, दो row है यानि कि यहां पर row और row कालम की बात करें तो यह बराबर नहीं है और जब भी row और column बराबर नहीं होंगे ना उस case में हम क्या करेंगे यहां देखिए यहां क्या दिखाई दे रहा है आपको last का number यहां दो और last की यहांपे column क्या है तीन त तो मैंने यहां लिख सकती हूँ 2 गुणा 3 यहां पर लिख लिया मैंने ठीके अब इसके बाद में यह तो मैंने लिख लिया अब यहां पर इसके यहां बड़े तो यहां पर क्या दिखाई दे रहा है 2 और यहां पर क्या है 1 तो इनको आपस में क्या कर देंगे गुणा कर दे यानि कि फिर से समझा देती हूं कॉलम कितने एक दो और तीन और रो कितने एक और दो तो अपन ने क्या सिखा कि रो और कॉलम यहां पे बराबर नहीं है तो इस केस में अपन क्या करेंगे इनको आपस में गुणा करेंगे यानि कि दो गुणा तीन अपन करेंगे और इसके ब आपस में हो गे 2 और 1 गुणा हो गे आपस में 3 और 2 multiply हो गया आपस में अभी हम céu पर यहां पर नरहले स्पीक्ज देखा और यह 1 बताओ कितने वर्ग है तो मैंने किया देखा पहले रो और कॉलम चेक करती हूं तो यहां पर मैंने देखा चार तो कॉलम है और रो की बात करें तो तीन क्या है रो है यानि कि रो और जो कॉलम है वो बराबर नहीं है तो कोई टेंशन नहीं है बराबर नहीं है तो देखो यहा साथ इसमें हम जोड़ेंगे यहां पर यह जो तीन है इसको किसके साथ कर रहे हैं तीन को हम मल्टिप्लाइब कर रहे हैं तू के साथ अब इसके बाद यहां पर नेक्स्ट यहां पर टू है टू को मल्टिप्लाइब कर रहे हैं किसके साथ टू को मल्टिप्लाइब कर रहे हैं तो यहां पे 2 आ जाएगा, अब करना क्या है, कुछ नहीं करना है, बस इनको जोडना है, और जब मैंने इनको जोड़ा, तो यहां पे क्या आएगा, आंसर आ जाएगा 20, 20 क्या है, ठीक है, समझ आ चुका होगा, इसी तरह से यहां पे बताओ, इसमें कितने वर्ग है, यह पूरा बड़ा वाला, कितने हो गए, टोटल 5, क्या हो गए, स्क्वाइर हो गए, वर्ग हो गए, तो आंसर इसका हो जाएगा 5, ठीके, तो यह वाला मैंने देख लिया, क्या, 1, 2, 3, 4, और एक बड़ा वाला, तो इसका आंसर हो जाएगा 5, लेकिन एक बात बताओ, अगर इस तरह का कुछ फिगर दिया हो, यहाँ पर मैं बना रहे हूं थोड़ा सा ना, क्यूंकि यह वाला कॉंसेप्ट भी आपका क्लियर होना चीए, अगर इस टाइप का दिया हो, तो मुझे बताओ, इस टाइप के में कितने वर्ग है, कितने स्क्वाइर है, तो मैंने क्या दे और जब यह एक और उपर से रखा गया, तो कितने हो गए, 6 हो गए, तो इस तरह की जब भी आपको आकरती दिखाए दे, आप आप बंद करके आंसर कर दोगे, 6, कितने स्क्वाइर है, कितने वर्ग है, इसमें 6, और यह वाला जो है, जिसमें यह वाला नहीं है, इस वाले म एक, दो, तीन, चार, और एक बड़ा वाला पांच, तो देखो, यहाँ पे यह इसी के सेट रखे हुए है, यहाँ पे यह देखो, दिख रहे हो, यह छोटा ही-छोटा वाला इससा देख रहे हो, तो इसमें कितने है, 5 है, तो मैं यहाँ पर लिख दूँ, 5, इसी तरह से इ इसमें भी 5 हो गए इसमें भी 5 हो गए तो कितने हो गए टोटल हो गए 15 आंसर आ जाएगा 15 15 आपका correct आंसर है चलो next देखते हैं इसमें कितने हैं ये बताना है कि इसके अंदर कितने वर्ग है तो मैंने एक चीज देखी कि अगर मैं इनको भूल जाओं एक बार के लिए मैं अ कैसे बताया था मैंने एक बार के लिए इनको बिल्कुल माइन से निकाल दो यह कुछ ही नहीं तो यहां पर मैं क्या करूंगी मैं देख रहे हूं रो कितनी है कॉलम कितनी यह मेरे को गिनने पड़ेंगे एक दो तीन और चार चार क्या है एक दो तीन और चार चार क्या है र है 4 रो चारे कॉलम तो जब रो कॉलम बराबर है और पूछा है हम से वर्ग मैंने क्या बताया था इनको स्कॉयर कर दो स्कॉयर इनको जोड़ा का हाँ मेरे को क्या मिला, 30, 30 हो गया, चलो ये तो ये उ गया, इतना काम तो अपने कर लिया, अब इनके बीच में देखो, ये रख दिये, यहाँ पे, ये दिखाई दे रहे आपको, और ये वाला कौन सा था अभी पिछली कुशन में अपने देखा थे, ये 5 वाला सेट है, तो 5 पांच यह तो इसके अंदर हो गए, 5 ही इसके अंदर हो गए, 5 ही क्योंकि 5-5 वाला सेट है ना यह, तो ऐसे मिला के 5-5-10, 5-15-5-20, तो 20 यह हो गए, तो 30 और 20 को हम जोड़ेंगे, तो टोटल इसमें कितने वर्ग है, कितने स्क्वाइर है, 50, 50 आपको याद रखना है, किस त गबच कोर दिया है है, और मैंने इनका बस एक्यायर कर दिया है, और गडल ऑन और 26-13, तो यहाँ पर इस वाले इससे को करें, तो यहाँ पर यह पांच पांच वाला सेट है, तो पांच, पांच, दस, पांच ही इसमें 15, पांच ही इसमें 20, तो 20 हो गए, 20 को मैंने जोड़ दिया, 50 हो गया, चलो next देखते हैं, अब बताओ इसमें कितने यह है, इसक्वायर है, कितने वर्ग है, तो यहाँ पर क्या करना ह एक बार के लिए अज्यूम कर लो, ना तो यह लाइन है, और नहीं यह साइड के कुछ है, सिंपल आप बस इस वाले इससे को सॉल कर रहे हो एक बार के लिए, यह वाला जो इससा दिखाए देर है, इसको सॉल कर रहे हो, तो यहाँ रो और कॉलम देखो कितने है, 1, 2, 3, 3 त करना क्या है एक का इसक्वाइर प्लस दो का इसक्वाइर प्लस तीन का इसक्वाइर एक होता है दो का इसक्वाइर चार और तीन का इसक्वाइर नो तो इस तरह मैंने इनको जोड़ा तो इनको जोडने पर कितना आ जाएगा 14 14 आ जाएगा अब इसके बाद यहां पर साइड म तो rectangle का बताना है, इसके अंदर कितने आयत है, कितने rectangle है, तो करना क्या है, चाहिए rectangle हो, चाहिए square हो, पहले row और column गिलेंगे, तो यहाँ पर मैंने row गिनती हूँ, column गिना, 1, 2, 3, 3 तो column है, और row मैंने गिनी, 1, 2, 3, row कितनी है, 3 है, यानि कि row और column जो है, वो बराबर है, यह मैंने देखी, अब मेरे को करना किया है, बस ही इनको मैं आपस में जोड़ दूँगी, ठीके, आपस में मैंने जोड़ा, 1, 2, 3, तो कितना हो गया, 6, और इनको आपस में जोड़ा, इनको भी आपस में जोड़ेंगे, तो यहाँ पर भी 6 मिल गया, तो बस यह 6 और 6 जो मिला आपे बताओ इसमें कितने आयत हैं, तो चलो row और column गिल लेते, एक, एक, दो, तीन और čार, चार क्या है क्या है रो है, तो मैंने देखा row और column क्या है बराबर है तो कोई दिक्कत नहीं है पहले इनको add कर देते हैं जब मैंने इनको आपस में add किया तो यहां मेरे को मिला 10 इसी तरह से इसको add किया तो यहां पे मेरे को मिला 10 तो मैंने क्या बता है आपस में इनको क्या कर दो multiply कर दो 10 गुणा 10 10 गुणा 10 मैंने किया तो answer आगया 100 100 क्या है? आयत है तो answer हो जाएगा 100 ठीके? next यहां देखिए अब बताओ इसमें कितने आयत है यह बताना है इसमें कितने rectangle है तो row और column गिंते 1, 2, 3 3 तो क्या है? column है 1 और 2 2 क्या है? यह है row तो guys एक interesting बात पते क्या है rectangle में? rectangle में चाहे row और column बराबर हो चाहे row और column बराबर ना हो दोनों में concept एक ही लगेगा एक जैसा ही जो row और column बराबर थे उसमें जो concept लगा वही चीज इसमें लगेगी तो क्या किया था? row और column बराबर थे उसमें अपने क्या किया थे? इनको आपस में add किया था इनको आपस में add किया थे तो यहां मिल गिया 6 और इनको जब मैं आपस में add कर रही हूँ तो क्या मिलेगा? तो मिलेगा 3 तो अब बस इनको multiply कर देंगे 6 और 3 को 6 और 3 को मैंने multiply किया तो answer आ गया 18 18 यहाँ पर correct answer है चलो अब इसमें बताओ कितने rectangle है तो काम क्या करना है क्या बताए अभी मैंने गिंते है row और column कितनी है तो यहाँ पर देखे मैंने column कितने है मेरे पास 4 है row कितनी है 1, 2 और 3, 3 है तो यहाँ पर जोड़ेंगे इनको और इनको भी आपस में जब मैंने add किया इनको आपस में guys add कर रहे हैं यहाँ पर इनको add कर दिया तो यहाँ पर आ गया 10 और यहाँ पर add करने पर कितना आ गया 6 ठीके अब 10 यहाँ पर आ गया चतुरबुज यानिकि यह जो figure दिया है इसमें कितने चतुरबुज है कोई tension नहीं है rectangle आपको आता है न तो समझो चतुरबुज हो गया क्योंकि जो rectangle और जो चतुरबुज rectangle और पैरलोग्राम वाला है न पैरलोग्राम इन में same concept है जो काम rectangle में हुआ same वही काम होगा पैरलोग्राम में चतुरबुज में तो rectangle में अपने क्या किया था सबसे पहले काम कर रहे थे row और column गिनने का तो यहाँ पर column मैंने गिन लिए 4 है और row कितनी है एक और 2 है फिर rectangle में अपने क्या किया थे इनको add किया था तो yellow यहाँ पर भी मैंने इनको जोड़ दिया आपस में इनको मैंने जोड़ा 1 प्लस 2 प्लस 3 प्लस 4 तो मेरे पास कितना है 10 इसी तरह इनको मैं आपस में जोड़ दूँगी तो 3 आ जाएगा अब यहाँ पर उसके बाद क्या किया था इनको multiply किया था जोड़ने पर जो आया था उन संक्याओं को multiply कर दिया था यहाँ पर आया 10 और यहाँ पर आया 3 तो answer हो जाएगा 30 तीज क्या है चतुर भूज है हाना यानि की पैरलोग्राम है ठीक है तो चीजे clear हो रही है अच्छे से कोई tension वाली बात नहीं है ठीक है चलो यह चीज हम देख चुके हैं अब यहाँ पर next दितने हैं यहाँ पर अब हम पढ़ेंगे cube के बारें पढ़ेंगे गैसा आपको figure दिखाई दे रहा है और इसमें बताने कितने cube है अब इस question को दो तरीके से करने वाले है सबसे पहला तरीका 1,2,3,4,5 कितने दिखाई दिये 5 तो मैंने यहाँ पर लिख लिया 5 5 के बाद यहाँ पर मैंने गिना 6,7,8,9 तो यहाँ पर मैंने लिख लिया 9 हाना 9 के बाद 10,11 12 तो मैंने यहाँ पर लिख लिया 12 12 के बाद 13 14 हाना तो यहाँ पर मैंने लिख लिया 14 और यहाँ पर फिर 15 हाना यह 15 तो यहाँ पर मैंने लिख लिया 15 अब करना क्या है बस कुछ भी नहीं करना है इनको जोड देना है अब मैंने इनको जोडा तो मेरे को इनको जोडने पर मिला 55, 55, आंसर हो गया 55, एक तो तरीका यह है, और दूसरा तरीका भी आप देख लो, दूसरा तरीका मैं इस साइड कर देती हूँ, यहाँ पर कितने डब्बे दिखाई दे रहे हैं, एक ही डब्बा दिखाई दे रहे हैं, तो बस एक डब्बा दिखाई दे रहे हैं, तो इ और यहां पर 4 डब्बे दिखाए दे रहें, तो 4 का स्कॉयर कर दो, कितना होता है 16, इसी तरह से यहां पर इस नीचे नीचे वाले में 5 डब्बे दिखाए दे रहें, तो 5 का स्कॉयर कर देंगे, 5 का स्कॉयर होता है 25, और इनको आपस में जोड लो, जोडने पर आएगा 55, द इसके उपर दूसरा नमबर, इसके उपर तीसरा नमबर, यानि पहले नमबर की जो लाइन है, इसमें कितने डब्बे रखे हुए हैं, तो इसमें मैंने देखा, एक, दो और तीन, तीन डब्बे रखे हैं, तीन डब्बे रखे हैं, तो मैंने बस इनको गुणा कर दिया, तो म अब यहाँ पर दूसरे नमबर की जो line दिखाई दे रही है दूसरे नमबर की line तो यह दूसरे नमबर की line में कितने डब्बे रखे हैं 2 तो इसको मैं multiply कर दूँगे 2 into 2 तो यहाँ पर आ जाएगा 4 इसी तरह से यहाँ तीसरे नमबर की line में कितने डब्बे दिखाई दे रहे तो यहां पर करेंगे हैं तो यहां पर हो जाएगा 3 फिर से देख लीजे पहले नमबर की लाइन इसमें कितने डब्बे रखे हुए हैं तो यहाँ पर 1 into 3 किया, तो यहाँ पर आगया 3, अब यह दूसरे नमबर की लाइन, दूसरे नमबर की लाइन में कितने डब्बे रखें, दो डब्बे दिखाए दे रहें, तो 2 से multiply कर दिया, तो यहाँ आगया 4, फिर यहाँ तीसरे नमबर की लाइन, इसमें कितने डब्बे गाइस वरत का फंडा बहुत ही आसान है सबसे इजी है करना क्या है कुछ भी नहीं करना है बस जस्ट इनको गिनना है देखो गिनना मैंने तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सत्रा अठारा और उन्नीस टोटल कितने है नाइनटीन सरकल है मैंने यहां पर बस गिनने है कितने है उन्नीस तो जितने है ना जितने दिखाई दे रहे हैं बस उतने के उतने क्या है वरत है कुछ कॉंसेप नहीं लगना है इसमें बस जस्ट गिनना है तो आंसर हो जाएगा नाइनटीन ठीक है तो यह चीज है यहां पर क्लियर ओचुकी है काफी important question है तो ध्यान दीजिएगा इन पर और आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो like share जरूर कर दीजिए आप नए हो तो चैनल को subscribe कर ले और साथ एक घंटी की चिन को जरूर दबा लीजिएगा जिससे आपको हर वीडियो की latest notification मिल सके friends आज के इस session में इतना ही करते हैं और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को like कीजिए जद़ जद़ वीडियो को share कीजिए और अभी तक आपने चैनल को subscribe नहीं किया है तो online classes YouTube चैनल को subscribe कर ले साथी साथ घंटी की चिन को जरूर दबा लीजिएगा जिससे क होगा कि आपको जो भी हम वीडियो डालेंगे उसका notification आसानी से मिल जाएगा thank you for watching